तुलसीदास जी लिखते हैं, संवत 1680 अस्सी गंग के तीर, श्रावण शुक्ला सप्तमी, तुलसी तजो शरीर। जहाँ संवत 1680 में श्रावण कृष्ण तृतीया शनिवार तुलसीदास जी ने राम राम कहते हुए अपना शरीर परित्याग किया। तुलसीदास जी का मानना था कि काशी के अस्सी घाट पर प्राण त्यागने से मोक्ष की प्राप्ति होती है। मगर उत्तराखंड भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता शादाब शम्स ने इसकी पूरी तरह से खंडन कर दिया है। अब बात करते हैं भारत की सबसे बड़ी पार्टी भारतीय जनता पार्टी की, तो गौर फरमाना पड़ेगा। दरअसल उत्तराखंड में चल रही CharDham यात्रा के दौरान खबर लिखे जाने तक 32 श्रद्धालुओं की मौत हो चुकी है, जिसको लेकर सरकार व स्वास्थ्य विभाग अपनी अपनी सफाई देने में लगे हुए हैं। वहीं Bjp प्रवक्ता शादाब शम्स ने Bjp की ओर से सफाई देते हुए कहा कि श्रद्धालुओं की मौत धार्मिक आस्था की वजह से हो रही है। इसके साथ ही Bjp प्रवक्ता ने कहा कि जिन श्रद्धालुओं की यात्रा के दौरान मृत्यु हुई है, वो लोग बद्री केदारनाथ में अपनी आस्था प्रकट करते हुए मोक्ष के लिए CharDham यात्रा पर आते हैं और दर्शन की आस में अपनी बीमारी को छिपाते हैं ताकि दर्शन हो जाए। इस वजह से उनकी मृत्यु हो रही है। साथ ही शादाब शम्स ने कहा कि धार्मिक मान्यता के अनुसार जो भी श्रद्धालु चार धाम में यात्रा के लिए आ रहे हैं, उनका मानना है कि यदि यहाँ पर उनकी मृत्यु हो जाती है तो उन्हें मोक्ष की प्राप्ति होती है। यही वजह है कि श्रद्धालु अपनी बीमारी को छुपाते हुए बहानेबाजी करके दर्शन के लिए पहुंच रहे हैं। गंभीर बीमारी की वजह से उनकी मृत्यु हो जा रही है, जबकि सरकार की ओर से बेहतर व्यवस्थाएं चारों धामों में श्रद्धालुओं के लिए की गई हैं। सरकार की ओर से यात्रा को सफल बनाने के लिए हर संभव प्रयास किए जा रहे हैं।
मैं इतना जरूर कहता हूं, बहुत ईमानदार कोशिश मेरे युवा मुख्यमंत्री Pushkar Singh Dhami जी द्वारा की जा रही है। हमने कहा कि जो यात्रा में आ रहे हैं वो जिन लोगों की डेथ हुई है वो पोस्ट कोविड से कहीं ना कहीं ग्रसित थे। जिन लोगों को सांस की दिक्कत थी, जिन लोगों को हार्ट की प्रॉब्लम थी, जिन लोग जो लोग हाई बीपी के शिकार थे, उन लोगों को दिक्कत आती है। पहाड़ में ये पहाड़ है और पहाड़ में जब आप चढ़ते हैं जहाँ ऑक्सीजन का लेवल कम होता है, मना करने के बावजूद, क्योंकि आस्था चरम पे रहती है, बाबा बद्री बाबा केदार से लोग मांगना चाहते हैं और वो इधर उधर की बातें बता के कि नहीं मैं स्वस्थ हूँ, वो अंदर आ जाते हैं क्योंकि उनको लगता है कि मोक्ष की प्राप्ति हो जाएगी, इस रास्ते में हम चले भी गए तो हमारा ये सौभाग्य है। उस सोच के साथ, उस विचार के साथ लोग आते हैं। लेकिन मैं इतना जरूर कहूंगा, उसके बावजूद मेरी सरकार एक एक चेकअप करा रही है, पूरे कैंप लगाए हैं, डॉक्टर्स की व्यवस्था है, तमाम व्यवस्थाओं को चुस्त दुरुस्त रखा गया है। और आ, मैं जो थोड़ा सा व्यवस्था चरमराई थी वो सिर्फ केवल उसके पीछे का कारण ये था कि जो पब्लिक आ रही थी वो रजिस्ट्रेशन करके जो लोग आ रहे थे, उत्तराखंड के लोग भी बाबा बद्री बाबा केदार पर विश्वास रखते हैं, ये बिना रजिस्ट्रेशन के हमारे लोकल लोग जाने लगे, तो युवा मुख्यमंत्री ने आह्वान कर दिया।
भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता शादाब शम्स के बयान से मन में सवाल उठने लगे हैं कि आखिर किसी बात मानी जाए।
भारत की सबसे बड़ी पार्टी भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता की या तुलसीदास जी की? वैसे तो इस तरह का पहला अनोखा बयान सामने नहीं आया है। इससे पहले भी भाजपा की ओर से कई अनोखे बयान सामने आए हैं। पंजाब केसरी टीवी के लिए देहरादून से आशीष रमोला की रिपोर्ट।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।